Good morning dear students, कैसे हैं आप सब लोग? My self Dr. Bakul Dev और आप देख रहे हैं अपना favourite let's crack NEET UG, your one stop solution for NEET. और ये जो हमारा कोर्स चल रहा है 45 डेज़ का, इसमें हम लगभग लगभग पूरी एफिशिएंसी के साथ काम कर रहे हैं। न केवल काम कर रहे हैं बल्कि क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर रहे हैं और थाउजेंड्स ऑफ क्वेश्चंस हम अब तक डिस्कस कर चुके हैं। इस मंथ के एंड तक मेरा जो टारगेट है वो ये है कि हम लगभग लगभग 6000 MCQs discuss कर चुके होंगे, है ना। तो बेटा सुनो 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 सुनो, मैं थोड़ा सा लेट हो गया, थोड़ा सा लेट हो गया 5 मिनट। कई बार क्या है कि सिस्टम के अलाइनमेंट में, सिस्टम की सेटिंग में कुछ कुछ गड़बड़ियाँ आ जाती हैं, उनको सही करने में 2-5 मिनट लग जाते हैं, ठीक है। तो आप सब लोग आ जाइए, सब लोग आ जाइए जल्दी जल्दी, है ना। Come fast, the session just has started. एक मिनट रुकिए, मैं ज़रा मैसेज कर दूं आप सब बच्चों को कि थोड़ा सा हम लेट हुए हैं, लेकिन session अब स्टार्ट हो गया है। एक मिनट रुको बेटा, बस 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 एक मैसेज कर दूं और उसके बाद हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं। आ जाओ आ जाओ आ जाओ, सारे बच्चे आ जाओ जल्दी से। गुड मॉर्निंग डियर स्टूडेंट्स, आ जाइए जल्दी से, हम 5-7 मिनट लेट हो गए हैं session स्टार्ट करने में, बस हमने क्लास स्टार्ट कर दी है ना। आइए सब लोग आ जाइए जल्दी से, ज्वाइन फास्ट। बस बेटा अब ठीक है, अभी हमने मैसेज कर दिया है, now we will start the session. Come. So 330 plus का हम लोगों का टारगेट है जिसको कि हम अचीव कर लेंगे, ऐसा मुझे लगता है। जिस एफिशिएंसी से, जिस तरीके से हम लोग आगे बढ़ रहे हैं और प्रोसीड कर रहे हैं, डेफिनेटली हम लोग हमारे टारगेट तक पहुंचेंगे। आप सब लोग आ जाइए, जल्दी जल्दी आइए बेटा, जल्दी जल्दी आइए, बिल्कुल लेट मत होइए। एक्स, ओहो, एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट कैसे लिखा हुआ आ गया। locomotion and movement आज आपका चैप्टर है, तो बिल्कुल ठीक है। एक्सक्रीटरी प्रोडक्ट तक हम पढ़ चुके हैं, locomotion का आज आपका चैप्टर है। उससे पहले कल की क्विजेज में सुनिए, कल दोपहर और कल रात वाली क्विजेज में जिन बच्चों ने टॉप रैंक्स हासिल की थी, मैं पहले उन बच्चों के आ, नाम डिस्प्ले करूंगा यहाँ स्क्रीन पर। मॉर्निंग, आफ्टरनून 3 PM session वाले बच्चों के नाम, और रात को 10:30 बजे जब हमने 100 क्वेश्चन किए थे, मॉर्निंग में हमने 60 ऑड क्वेश्चंस किए थे, यानी 160 के आसपास ncert based MCQs कल हमने डिस्कस किए थे। तो I will shout out the name of each and every student. उससे पहले आपको थोड़ी सी जानकारी दे दूं, ये Unacademy के Branded Notes या प्रिंटेड स्टडी मटेरियल अब अवेलेबल है आप सबके लिए, आपको अवेल करना चाहिए। आइकनिक के जो बच्चे हैं उन सब के लिए ये सब्सक्रिप्शन, ये स्टडी मटेरियल पूरी तरह से फ्री है। उनके डोर स्टेप पर उनको बाई पोस्ट इसकी डिलीवरी की जाएगी। और ये लिमिटेड टाइम ऑफर चल रहा है, जल्दी से आप ले लीजिए इसको। 12 मंथ अगर आप जाते हैं तो 2 मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री है, 24 मंथ के लिए जाते हैं तो 2 मंथ का सब्सक्रिप्शन फ्री है। That is combo pack NEET UG plus CBSE. ये neet 2022 के लिए 3 कोर्सेज हैं, पावर एलीट, अर्ली ड्रॉपर और संजीवनी बैच, और 23 के लिए लेजेंड्स और संजीवनी बैच जो अभी चल रहे हैं। आ जाओ बेटा जल्दी से, बस 2 मिनट में हम session स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। जब तक बच्चे आए तब तक मैं प्रिलिमिनरी इन्फॉर्मेशन आपको सबको दे देता हूँ। प्लस को अगर आप सब्सक्राइब करते हैं तो 24 मंथ का सब्सक्रिप्शन है 2100, 12 मंथ का है 2888 पर मंथ। ये मैं पर मंथ के बेसिस पर कह रहा हूँ। As soon as you subscribe plus, आप एक्सेस मिल जाती है आपको, बेस्ट एजुकेटर मिल जाते हैं, interactive live sessions, live test and quizzes and structured courses, ये सारी चीज़ें आपको उपलब्ध हो जाती हैं मुलक। आइकनिक पर अगर आप जाते हैं, किसी भी सब्सक्रिप्शन में जाएं, आपको ये कोड ज़रूर याद रखना है बेटा, बी देव। आइकनिक थोड़ा सा कॉस्टली है उससे, 3750 पर मंथ अगर 24 मंथ पर जाते हैं, 4875 अगर 1 ईयर पे जाते हैं। एडेड एडवांटेजेस क्या क्या हैं? आइकनिक में आपको प्लस के कंपैरिजन में पर्सनल गाइडेंस एक्स्ट्रा मिलती है, स्टडी प्लानर मिलता है, स्टडी मटेरियल मिलता है, एक्सपर्ट गाइडलाइंस मिलते हैं और आपका टेस्ट एनालिसिस भी हो जाता है, करेक्ट। तो ये सारी चीज़ें आपके लिए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत, अ, सिग्निफिकेंट टूल्स Unacademy ने डेवलप किए हैं आप सबकी बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए, तो आपको उनको सब्सक्राइब करना चाहिए और आना चाहिए प्लस पर। मीनवाइल, बिल्कुल बिल्कुल, इससे पहले कि मैं अपना session स्टार्ट करूं आज का, it is my responsibility to display the name of all the top performers in yesterday's quiz. ठीक है, कल की क्विज के जो टॉप परफॉर्मर हैं उनके नाम अब मैं आप सब लोगों के सामने डिस्प्ले करने वाला हूं। So just have a look. सबसे पहले देखिए मॉर्निंग में, यानी कि 3 बजे वाली फर्स्ट जो हमारा क्विज हुआ था, उस क्विज में आप देख रहे हैं प्रियांशु 61 आउट ऑफ 63 क्वेश्चंस इन्होंने सही अटेम्प्ट किए फर्स्ट रैंक पर। कुमार गौतम या के आर गौतम 58 आउट ऑफ 63 एंड दिव्यांशु 52 आउट ऑफ 63। ये हमारे टॉप 3 परफॉर्मर थे कल दोपहर की क्विज के, करेक्ट। आगे देखिए, इसी क्विज में फोर्थ नंबर पर सैफ थे जिन्होंने 50 क्वेश्चन सही किए, अश्विनी ने 48 सही किए, कशिश, अ, 45 पर, अनुजा 44, रिक्की 44, बैटमैन 44 और सुनील 44। इन सारे बच्चों ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया कल, ठीक है। और रात वाली जो क्विज थी हमारी, जिसमें हमने 100 क्वेश्चन पूरे किए ncert बेस्ड, यानी कल के दिन में हमने 160 क्वेश्चन किए। मैं एवरेज 150 टू 200 के बीच डेली मान के चलता हूं कि इतने क्वेश्चंस हम लोग कर लेंगे।
तो उसमें फर्स्ट रैंक, अब ये नाम आपको मेरा दिखाई दे रहा है लेकिन ये प्रियांशु है, ठीक है, ये बच्चा प्रियांशु है, इसने अपना नाम डिस्प्ले में बकुल लिख लिया है। But Priyanshu 94 out of 101, then Gayatri 89 and then Sunil 87। ये टॉप 3 परफॉर्मर्स हैं। और इन टॉप 3 परफॉर्मर्स के बाद में सैफ 84, बैटमैन 84, प्रियंका 83, राजू 83, दुर्गेश 82, रोनी 82 and Lalit 81। So, so a big round of applause for all the top performers of yesterday's quiz. आज आपका 2 बजे मॉक टेस्ट है बेटा बायोलॉजी का, ये मैं आपको बता दूं, और उसके बाद 3 बजे आपका फिजिक्स का मॉक टेस्ट है, और 3 बजे के बाद यानी कि 4 बजे आपका, सॉरी 3 बजे केमिस्ट्री का और 4 बजे फिजिक्स का, तो 2 से 5 तक आपका ये मॉक टेस्ट चलेगा। इसके लिंक्स आपको शेयर कर दिए जाएंगे रिस्पेक्टिव ग्रुप्स पर। Let's crack NEET UG के ग्रुप पर भी हम लोग लिंक शेयर करेंगे और पूरा nta पैटर्न पर आप लोगों का टेस्ट ये होने वाला है, जिसमें आपको 2 पार्ट मिलेंगे पेपर के, पार्ट 1 एंड पार्ट 2। पार्ट 1 में 35, पार्ट 2 में 15 क्वेश्चन। पार्ट 2 के 15 क्वेश्चंस में से आपको 10 क्वेश्चन सही करने हैं, है ना। तो बहुत सिंसियरली देखिए, मैं बहुत सीरियसली इस बात को कह रहा हूं कि शार्प 3 ओ क्लॉक, 3 बजे सारे के सारे बच्चों को क्विज में आ जाना है। लेट आप होंगे तो फिर आप बिल्कुल उस क्विज को एंजॉय नहीं कर पाएंगे, उस टेस्ट को एंजॉय नहीं कर पाएंगे, क्योंकि लास्ट में OMR भरना होता है, है ना। और अगर आप 15 मिनट 20 मिनट लेट आते हैं तो उस क्विज का कोई मतलब नहीं रह जाता। करेक्ट? शाबाश, क्लैरिटी है भाई सबको? चलिए, ये हमारे क्लास के टाइमिंग्स हैं and these are the timings of today's quiz, 8 August, NTA pattern test 2 to 5 PM, जिसमें बायोलॉजी का टेस्ट आपका सबसे पहले होना है 2 बजे। तो सारे के सारे बच्चे मुझे 2 बजे मिल जाएंगे, बोलो जल्दी से, जल्दी से रेस्पॉन्ड करो बेटा। सारे के सारे बच्चे मिल जाएंगे, 2 बजे अवेलेबल हो जाएंगे सब। मतलब 2 बजने में 5 मिनट जब कम होंगे तो मैं अपना सेशन स्टार्ट कर दूंगा, जिससे कि 3 बजे तक आप सेटल हो जाएं पूरी तरीके से और फिर हम हमारा क्विज स्टार्ट कर दें। ओके, शाबाश। चलो अब आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं बेटा। Let us start today's topic, locomotion and movement. देखिए बहुत ही इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा टॉपिक है ये। इसमें 3 मेजर पार्ट आते हैं। एक पार्ट आता है आपका muscle contraction, mechanism of muscle contraction. दूसरा पार्ट आता है आपका स्केलेटल सिस्टम, शाबाश, और तीसरा पार्ट आता है आपका जॉइंट्स। तो चलिए स्टार्ट करते हैं locomotion and movement का chapter. Let us start this. सबसे पहले first and foremost, what is locomotion? Locomotion का मीनिंग क्या है?
Locomotion का मतलब क्या हो गया? Voluntary movements resulting in the change of your location. अभी मैं यहां पर खड़ा हूं, यहां से खड़ा होकर थोड़ा आगे आ गया इस तरफ, या इधर से मैं वापस इस तरफ आ गया, ये क्या हो रहा है? Locomotion. मेरी पोजीशन चेंज हो रही है, मैं एक से दूसरी जगह पर जा रहा हूं with voluntary effort, that is locomotion. Voluntary movement resulting in a change of location, and all locomotions are movement, but all movements are not locomotion. ये बहुत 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 इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि यहां लिखा हुआ है, सारे बच्चे इसका मतलब समझें। इस पर सवाल पूछा जाएगा, इस बार भी पूछा जा सकता है इस पर सवाल। देखिए क्या लिखा है, all locomotions are movement. Locomotion का मतलब आप एक जगह से दूसरी जगह गए, that is locomotion. Movement में यह कतई जरूरी नहीं है कि आप एक जगह से दूसरी जगह जाएं। इनफैक्ट मूवमेंट बिना locomotion के भी हो सकती हैं। जैसे आप जानते हैं कि आपके इंटेस्टाइन में पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट होती है, क्रमाकुंचन की गतियां जिन्हें कहते हैं, उनमें आपका locomotion नहीं होता, मूवमेंट चल रही है। ओविडक्ट है, ट्रैकिया है, इनमें सिलिएटेड एपिथेलियम होती है, तो सिलिया का मूवमेंट होता है, मूवमेंट हो रहा है बट locomotion नहीं हो रहा। तो ये बहुत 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 सिग्निफिकेंट, बहुत सिग्निफिकेंट एक पॉइंट है कि ऑल लोकोमोशंस आर मूवमेंट, सभी प्रकार के गमन गतियां हैं, लेकिन हर गति गमन में सम्मिलित नहीं की जा सकती। शाबाश। Okay, so all movements are locomotions, sorry, all locomotions are movement, but all movements are not locomotion. That is very very important point. आगे आइए। अब locomotion और मूवमेंट दोनों से इंटरलिंक्ड भी हैं, एक दूसरे से इंटरलिंक्ड हैं। आप अगर लोकोमोट करेंगे, आप एक से दूसरी जगह पे मूव करेंगे, तो डेफिनेटली डेफिनेटली मूवमेंट्स तो आएंगे ही, चाहे वो मस्कुलर मूवमेंट हो चाहे वो नॉन मस्कुलर मूवमेंट हो। So let us have a look. Locomotion and movement are interlinked. Paramecium में सिलिया हेल्प करते हैं, हाइड्रा में टेंटिकल्स हेल्प करते हैं, और हमारी बॉडी में लिम्ब्स हेल्प करते हैं एक से दूसरी जगह जाने में, है ना। लिम्ब्स आर हाईली सपोर्टिव और actually are responsible for the locomotion process of locomotion because our body changes the location. अब देखिए ह्यूमन में मूवमेंट के टाइप पढ़ते हैं, तीन बेसिक मूवमेंट हैं। मैं फिर से रिपीट कर दूं, ये हम किसकी बात कर रहे हैं बेटा? मूवमेंट, locomotion की बात नहीं कर रहे हैं। We are talking about movement. Amoeboid movement, ciliary movement and muscular movement, ठीक है। फ्लैजिलर मूवमेंट भी होते हैं, ऐसी बात नहीं है। कुछ साइटोप्लाज्मिक स्ट्रीमिंग मूवमेंट भी होते हैं, उनके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा, है ना।
तो सबसे पहले अमीबॉइड मूवमेंट। अमीबॉइड मूवमेंट का मतलब अमीबा के जैसी गतियां, है ना। स्यूडोपोडिया का निर्माण करके, स्यूडोपोडिया या कूटपाद का निर्माण करके जो गतियां होती हैं, the movements which are brought about by formation of pseudopodia are known as amoeboid movement. हमारी बॉडी में अमीबॉइड मूवमेंट किसमें होती है अगर आपसे पूछा जाए तो आंसर क्या देंगे? देखिए जरा, मैक्रोफेजेस एंड ल्यूकोसाइट। इनफैक्ट आपकी जो डब्ल्यूबीसीज होती हैं, सुनिए, the WBCs actually are amoeboid in appearance and they also exhibit amoeboid movement. They move like an amoeba. एक अमीबा जैसे मूव करता है वैसे ही आपके डब्ल्यूबीसीज भी मूव करते हैं। शाबाश। फिर आता है सिलियरी मूवमेंट बाय सिलिया। अब सिलियरी मूवमेंट कहां कहां होते हैं? ट्रैकिया में सिलिया होते हैं आपके, ओविडक्ट्स में सिलिया होते हैं आपके। ओविडक्ट के जो सिलिया हैं वो जाइगोट को और ओवम को पुश करते हैं एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में, एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में। और तीसरा है मस्कुलर मूवमेंट जो कि मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन की वजह से होते हैं। अब कुछ कुछ एग्जाम्पल एक एक करके देख लेते हैं। सबसे पहले देखो जरा, ये स्यूडोपोडियल मूवमेंट हो रहे हैं, ये स्यूडोपोडिया बन रहा है आगे की तरफ। इसी तरीके से आपके डब्ल्यूबीसीज ये दिखाई दे रहे हैं, WBCs they form pseudopodia and they move in a specific direction. आगे आइए, सिलियरी मूवमेंट। अब देखिए जरा, ये आपका सिलिएटेड कॉल्यूमनर एपिथेलियम है। ये देखो ट्रैकिया की इनर मोस्ट लाइनिंग है ये। आपकी ट्रैकिया में कोई भी हार्मफुल सब्सटेंस, कोई भी इरिटेंट अगर एंटर कर जाता है तो ट्रैकिया के सिलिया उसे बाहर की तरफ एक्सपेल कर देते हैं। इसी तरीके से ये देखिए, ये ओवम दिख रहा है, जाइगोट बन जाएगा। और ये नीचे देखिए, ये फेलोपियन ट्यूब के सिलिया दिखाई दे रहे हैं जो कि इस ओवम को या जाइगोट को they will push it, they will push it towards the uterus, uterus की तरफ इसको पुश करेंगे ये, करेक्ट। चलिए, तो ये भी आपके मूवमेंट हो गए। तीसरे नंबर पर आइए, flagellar movement which are brought about by the movement और lashing movements of the flagella. तो स्पर्म का मूवमेंट कैसा होता है? फ्लैजिलर। इसी तरीके से युगलिना है। अब ये जो युगलिना दिख रहा है ना आपको, इस युगलिना में यहां इस तरीके का फ्लैजिलम होता है, ये फ्लैजिलम है। तो इस फ्लैजिलम की अनड्यूलेटिंग मूवमेंट या लैशिंग मूवमेंट के थ्रू युगलिना मूव करता है। इसको फ्लैजिलेट की ही कैटेगरी में रखा जाता है, करेक्ट। तो सबसे पहले नॉन मस्कुलर मूवमेंट की मैं बात कर लूं आप सारे बच्चों से। देखिए मैं यहां कुछ चीजें मेंशन करता हूं आपके लिए। कुल मिलाकर आपकी बॉडी में जो मूवमेंट्स हैं, मैं मूवमेंट की बात कर रहा हूं बेटा, ये मूवमेंट्स दो तरह के हो सकते हैं, ध्यान से देखिए सारे बच्चे। एक मूवमेंट हो गया आपका नॉन मस्कुलर मूवमेंट जिसमें मसल्स का इन्वॉल्वमेंट नहीं है, और दूसरा मस्कुलर मूवमेंट यानी कि जिसमें मसल्स का इन्वॉल्वमेंट है, मसल्स जिसमें पार्टिसिपेट करते हैं। नॉन मस्कुलर मूवमेंट में सबसे पहला स्ट्रीमिंग मूवमेंट्स ऑफ साइटोप्लाज्म, दूसरे नंबर पर फ्लैजिलर मूवमेंट, तीसरे नंबर पर सिलियरी मूवमेंट्स और चौथे नंबर पर स्यूडोपोडियल मूवमेंट्स। ठीक है, इनके एग्जाम्पल आपसे अगर पूछे जाएं, स्ट्रीमिंग मूवमेंट ऑफ साइटोप्लाज्म का क्या मतलब है? कोशिका द्रव्य की कोशिका के अंदर होने वाली चक्रिक गतियां, जैसे ये कोई सेल है, है ना, तो जो साइटोप्लाज्म है इसका, the cytoplasm continuously circulates within the cell in a specific direction which are known as streaming movements of the cytoplasm. ठीक है, धारा के समान कोशिका द्रव्य की गतियां। फ्लैजिलर मूवमेंट आप समझते ही हैं, अभी मैंने बता दिया। हमारी बॉडी में फ्लैजिलर मूवमेंट किसमें होते हैं? स्पर्मेटोजोआ में। हमारी बॉडी में सिलियरी मूवमेंट कहां होते हैं? Where ciliary movement take place in our body? Trachea and oviduct, या हम कहें fallopian tube. And where pseudopodial movement occurs in our body, that is WBCs. WBCs में भी दो ही हैं, neutrophils as well as monocyte. आप केवल न्यूट्रोफिल लिख लें, that is more than sufficient. तो ये नॉन मस्कुलर मूवमेंट। अब आते हैं मस्कुलर मूवमेंट पे। नॉन मस्कुलर में तो कोई इशू नहीं है बेटा, कोई परेशानी नहीं है किसी को। नॉन मस्कुलर मूवमेंट में कोई दिक्कत नहीं है किसी भी बच्चे को। प्लीज रिस्पॉन्ड फास्ट, जल्दी से। देखिए, अभी मैं आपको पहले स्केलेटल सिस्टम से भी पहले पढ़ाने वाला हूं actually mechanism of muscle contraction, जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो I would suggest all of you to be calm, be patient and concentrate on the session for next 25 minutes at least, because we are going to study mechanism of muscle contraction, जो बहुत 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 इंपॉर्टेंट मैकेनिज्म है और जिसको लेकर आपके दिमाग में तमाम तरह के कंफ्यूजन्स चलते हैं और जिनसे रिलेटेड क्वेश्चंस आप अमूमन गलत कर देते हैं। तो उन सारी की सारी चीज़ों को मैं आपके सामने एक्सप्लेन करने वाला हूं, करेक्ट? तो आइए जल्दी जल्दी आइए, let us start. Muscular movement की तरफ चलते हैं बेटा। मस्कुलर मूवमेंट में पहले ncert के कुछ बुलेट पॉइंट्स हम लोग देख लें, उसके बाद आगे प्रोसीड करेंगे।
तो मस्कुलर सिस्टम में आपके मसल्स आते हैं जो मीजोडर्मल होते हैं, टिश्यू के चैप्टर में पढ़ा चुका हूं अच्छे से। ncert का लाइन है एज इट इज, याद रखिए इसको, forty to forty, uh, forty to fifty percent of the body weight, हमारे बॉडी का 40 से 50% हिस्सा या वेट मसल्स बनाते हैं। मसल्स में एक्साइटेबिलिटी, कॉन्ट्रैक्टिलिटी एंड एक्सटेंसिबिलिटी, तीनों feature, even to some extent elasticity भी होती है। प्राइमरीली ये दो फीचर होते हैं, एक्साइटेबिलिटी यानी जब इनको स्टिमुलस प्रोवाइड किया जाएगा, जब इनको उद्दीपन प्रदान किया जाएगा तो ये उद्दीपित होंगी, means they will get stimulated when a stimulus is applied and then they will contract, और उद्दीपन दिए जाने के बाद ये संकुचित होंगी, करेक्ट। चलिए आइए आगे चलते हैं। अब तीन तरह के मसल्स हैं, ये चीजें मैं टिश्यू में बता चुका हूं, एक हल्का सा रिकैप दे रहा हूं जिससे आपका मोमेंटम बन जाए मसल कॉन्ट्रैक्शन पढ़ने का। तीन तरह के मसल हैं, देखो, स्केलेटल मसल, विसरल मसल और cardiac muscle, according to the location, यानी कि शरीर में स्थिति के आधार पर, शरीर में उपस्थिति के आधार पर पेशियां तीन तरह की हैं, थ्री टाइप ऑफ मसल्स, कंकालीय, आंतरांगीय और हृदपेशी, स्केलेटल, विसरल एंड कार्डियक। एक एक करके, एक एक करके जल्दी से इनके बारे में जानते हैं, फिर स्केलेटल मसल का structure and then mechanism of muscle contraction. तो स्केलेटल मसल आपके स्केलेटन से अटैच्ड होता है, यानी कि या तो बोन से जुड़ा होता है या तो कार्टिलेज से। स्ट्रिएशंस होते हैं। स्ट्रिएशन का मतलब क्या है बेटा? आप जब भी किसी स्केलेटल मसल को देखेंगे, जब भी किसी कंकालीय पेशी को देखेंगे, तो इस पर आपको डार्क बैंड और लाइट बैंड, इस तरह की गहरी और हल्की धारियां आपको दिखाई देंगी। That is the meaning of striation present. Voluntary होते हैं, माने कि ऐच्छिक, है ना, आपकी इच्छा से, आपके विल से इनमें कॉन्ट्रैक्शन होगा। इनमें रिच ब्लड सप्लाई होती है, इनमें फैटीग, थकान भी आती है जब आप एक्सरसाइज कर लेते हैं, हैवी वर्क कर लेते हैं, ज़्यादा भागते दौड़ते हैं, एथलेटिक इवेंट्स में पार्टिसिपेट कर लेते हैं तो आप थक जाते हैं, तो फैटीग भी होता है इनमें। इनमें मसल फाइबर होता है मल्टी न्यूक्लिएटेड, यानी इनके एक मसल फाइबर का स्ट्रक्चर आप देखेंगे that is something like this. ये देखिए, ये स्केलेटल मसल फाइबर है, ये इस पर डार्क बैंड दिख रहे हैं, बीच बीच में लाइट बैंड दिख रहे हैं, करेक्ट। इनमें माइटोकॉन्ड्रिया का काउंट ज्यादा होता है। ये स्केलेटल मसल, ये देखिए, this is your skeletal muscle. यहां आपको दिख रहा है अच्छे से, डार्क और लाइट बैंड दिख रहे हैं, देखो गहरी धारियां भी दिख रही हैं, हल्की धारियां भी दिख रही हैं, डार्क बैंड, लाइट बैंड। ये डार्क और लाइट बैंड क्यों अपीयर होते हैं, इसको अब हम डिस्कस करते हैं। Let us discuss.
पहले विसरल मसल बता दूं, ये विसरल ऑर्गन में मिलता है, इसमें स्ट्रिएशन नहीं होते, ये इनवॉलेंट्री होता है। आपको पता है आपके स्टमक में, आपके इंटेस्टाइन में जो लेयर्स पड़ते हैं ना आप, आउटर लॉन्गिट्यूडिनल, इनर सर्कुलर, वो सारे के सारे कैसे हैं? स्मूथ मसल्स हैं। They all are smooth muscles, they all are visceral muscles, correct. Poor blood supply होती है इनमें, इनमें यूजुअली थकान बहुत देर से आती है, होती नहीं है वैसे तो, होती है तो देर से। ये यूनिन्यूक्लिएटेड होते हैं और इनमें माइटोकॉन्ड्रिया कम होते हैं। ये आपका स्मूथ मसल फाइबर है, तो आप देख रहे हैं स्मूथ मसल फाइबर आपका यूनिन्यूक्लिएटेड है, एक केंद्रकीय है, इसमें साइटोप्लाज्म है, लेकिन डार्क स्ट्रिएशन इसमें दिखाई नहीं दे रहे। ब्लड सप्लाई थोड़ा कम है इसके अंदर, रिच ब्लड सप्लाई नहीं होता, and the number of mitochondria also is relatively less. आइए ये विसरल मसल देखिए, ये स्टमक है, स्टमक में लेयर्स दिख रहे हैं बेटा, ये देखिए लॉन्गिट्यूडिनल, सर्कुलर, इवन स्टमक में तो एक और मसल लेयर होता है जिसका नाम है ऑब्लिक मसल लेयर, आप सबने इसका नाम सुना ही होगा। आगे चलिए, लास्ट कार्डियक मसल, ये केवल हार्ट में प्रेजेंट होता है, स्ट्रिएशन होते हैं, इनवॉलेंट्री होता है, रिच ब्लड सप्लाई, इसमें कभी थकान नहीं होती, यूनिन्यूक्लिएट होते हैं, ज्यादा माइटोकॉन्ड्रिया होते हैं। कार्डियक मसल फाइबर में कुछ करेक्टर तो होते हैं स्केलेटल मसल फाइबर के, देखो स्ट्रिएशन दिख रहे हैं, कुछ होते हैं आपके विसरल के, यानी ये इनवॉलेंट्री हैं, और कुछ, कुछ इनके खुद के अपने पिक्यूलियर करेक्टर्स होते हैं, जैसा कि आपको दिख रहा है ये ब्रांच्ड हैं, शाखित हैं, एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड हैं, करेक्ट। तो ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन मैंने आपको दे दी है सारे के सारे मसल फाइबर्स के बारे में। ये कंपैरेटिव एनालिसिस है इसका, स्केलेटल, विसरल और कार्डियक तीनों के बारे में पढ़ चुके हैं। हमेशा याद रखिए कार्डियक मसल फाइबर में कभी थकान नहीं होती, they never get fatigued. Contract होते हैं, रिलैक्स होते हैं, कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, रिलैक्स होते हैं, एंड दिस प्रोसेस कंटिन्यूज। ये लगातार चलता है प्रोसेस, है ना। ये प्रोसेस कब तक चलता रहता है बेटा? थ्रू आउट द लाइफ। अगर कार्डियक मसल फाइबर्स में थकान आ गई, अगर फैटीग जनरेट हो गया कार्डियक मसल फाइबर्स में, तो फिर उसके बाद में क्या होगा? हार्ट की एफिशिएंसी खत्म होती चली जाएगी, ultimately it may lead to the death. चलिए अब आगे आइए, अब जरा स्ट्रिएटेड मसल का स्ट्रक्चर देख लेते हैं एक बार जल्दी से, जिसका मैकेनिज्म ऑफ कॉन्ट्रैक्शन हम लोगों को डिस्कस करना है, है ना, जो भी मोड हमें डिस्कस करना है। तो स्केलेटल मसल मसल बंडल का बना हुआ है, फैसिकल होते हैं, फाइबर्स होते हैं। एक बार ध्यान से देखिए सारे के सारे बच्चे, मैं आप लोगों को एक डायग्रामेटिकली इसको थोड़ा सा समझा दूं, जस्ट हैव अ लुक। देखो बेटा ऐसा है, ये आपका स्केलेटल मसल मैं यहां बना रहा हूं, ये स्केलेटल मसल का बंडल मैं आपके लिए बना रहा हूं, सारे बच्चे ध्यान से समझेंगे इसे। इस बंडल में आपको डार्क बैंड भी दिख रहा है, इस बंडल में आपको लाइट बैंड भी दिखाई दे रहा है, correct. This is the bundle of skeletal muscle fibre. अब इस बंडल का हम सेक्शन लेते हैं बेटा, इसको यहां से काटते हैं। जब इसको यहां से काटेंगे तो ये बंडल दिखाई देगा ऐसा, हैव ए लुक। और इस बंडल में छोटे-छोटे बंडल और दिखाई देंगे, ये देखिए। और इन छोटे-छोटे बंडल्स में भी फिर फाइबर्स दिखाई देंगे इस तरह के, ये देखिए, ये देखिए। और इनके अंदर अब जो स्ट्रक्चर दिख रही है, ये येलो कलर वाली जो स्ट्रक्चर बना रहा हूं, ये आपका मसल फाइबर है। This is the muscle fibre. आ रही है बात समझ में? ये आपका मसल फाइबर है। ट्रांसवर्स सेक्शन देख रहे हैं बेटा, सारे के सारे बच्चे ध्यान से देखेंगे। हैव ए लुक। इसमें अंदर की तरफ आपको दिखाई दे रहा है मसल फाइबर। इस मसल फाइबर को आप बाहर निकाल लेते हैं, चलिए किसी एक मसल फाइबर को बाहर निकाल लेते हैं। So this is one of the muscle fibre. एक स्केलेटल मसल फाइबर हमने बाहर निकाल लिया। इस एक स्केलेटल मसल फाइबर पर भी हमें डार्क बैंड्स और लाइट बैंड्स साइमल्टेनियसली दिखाई दे रहे हैं। ये मल्टी न्यूक्लिएटेड कंडीशन दिखाई दे रही है, है ना। यहां से हमने एक फाइबर को बाहर निकाल लिया है, सिंगल। ये देखो, एक मसल फाइबर को बाहर निकाल लिया। उससे पहले इसकी लेबलिंग कर दूं जिससे आपको समझ में आ जाए। सबसे बाहर आपको जो लेयर दिखाई दे रहा है बेटा वो है एपीमाइसियम, फिर अंदर दिखाई दे रहा है आपको पेरीमाइसियम, और अंदर की तरफ आपको दिखाई दे रहा है एंडोमाइसियम, और ये आपको दिखाई दे रहा है एक सिंगल मसल फाइबर जिसे हमने बाहर निकाल लिया। अब यहां आपको एक और बड़ी मजेदार बात नजर आएगी। ये जो सिंगल स्केलेटल मसल फाइबर है बेटा, इस मसल फाइबर के अंदर भी आपको फिलामेंट्स दिखाई देंगे। बहुत सारे फिलामेंट आपको इसके अंदर दिखेंगे। ये देखिए, ये देखिए, ये जो फिलामेंटस स्ट्रक्चर्स इसकी पूरी लेंथ में अंदर की तरफ भरी हुई हैं, इन फिलामेंटस स्ट्रक्चर्स को कहते हैं बेटा मायोफाइब्रिल। ध्यान से सुनिएगा। और अब किसी एक मायोफाइब्रिल को डिटेल में बनाएंगे तो उसमें एक्टिन, मायोसिन सब दिख जाएंगे आपको, और एग्जैक्टली आपको ये भी समझ में आएगा कि डार्क बैंड और लाइट बैंड, ये जो डार्क और लाइट बैंड आपको स्केलेटल मसल फाइबर पर दिखाई दे रहे हैं, ये एग्जैक्टली क्यों दिखाई देते हैं, why they appear as dark and light. सुनो सारे बच्चे ध्यान से देखो, have a look, have a look, have a look. अब इसमें से एक फाइबर बाहर निकालते हैं, चलिए, और जरा एक्टिन मायोसिन का स्ट्रक्चर जानने की कोशिश करते हैं। तो बेटा ये तो है इसमें थिक फिलामेंट, ध्यान से देखिए, ये तो है थिक फिलामेंट। इन थिक फिलामेंट्स को कहते हैं बेटा मायोसिन, ठीक है, ये तो मायोसिन है। फिर मायोसिन को ओवरलैप करते हुए ये आपके थिन फिलामेंट्स हैं, देखिए ध्यान से, ये देखिए, ये आपके थिन फिलामेंट्स दिखाई दे रहे हैं, ये आपके थिन फिलामेंट्स दिखाई दे रहे हैं। ये जो थिन फिलामेंट्स मैंने बनाए, ये थिन फिलामेंट क्या है बेटा? एक्टिन। फिर ये एक्टिन वाले फिलामेंट आपस में जिगजैग मैनर में कनेक्टेड हैं। इन जिगजैग मैनर में कनेक्टेड स्ट्रक्चर्स को हम कहते हैं जेड लाइन, करेक्ट। अंदर ग्रीन वाला मायोसिन, ये येलो वाला एक्टिन, और ओवरलैपिंग देखिए, अरेंजमेंट देखिए इनका, पैरेलल, बिल्कुल पैरेलल अरेंजमेंट। अब यहां से ये एक्टिन फिर आगे एक्सटेंड कर जाएंगे, something like this, something like this, something like this. फिर यहां पर मायोसिन बन जाएंगे like this, like this, like this, like this, और अल्टीमेटली एक एक एक्टिन का लेयर और बना देता हूं, फिर आपको ये स्ट्रक्चर पूरा अच्छे से क्लियर हो जाएगा, कहां कहां क्या क्या चीजें होती हैं। Have a look. बात समझ में आ रही है सबको अच्छे से? मेरे ख्याल से कोई परेशानी इसमें होनी नहीं चाहिए। जो स्ट्रक्चर हमने बनाया है वो एब्सोल्युटली क्लियर है, अपने आप में ये स्ट्रक्चर पूरी तरीके से क्लियर है। ध्यान से देखिए, अब इसमें क्या क्या दिख रहा है, हैव ए लुक। सारे बच्चे एक बार के लिए इस डायग्राम की तरफ नजर डालेंगे। बेटा एक बार समझ लो इसको, अच्छे से समझ में आ जाएगा, फिर उसके बाद किसी तरीके की दिक्कत नहीं रहेगी। मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन समझना आपके लिए बहुत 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 आसान हो जाएगा। ये आपको दिखाई दे रहा है बेटा एक्टिन, ये जो बीच में दिखाई दे रहा है ये है मायोसिन, ग्रीन कलर वाला, करेक्ट। ये जो जिगजैग लाइन आपको दिखाई दे रही है इसे कहते हैं जेड लाइन, करेक्ट। दो जेड लाइन के बीच की जो जगह है, माने कि यहां से लेकर के यहां तक का जो एरिया है, द स्पेस और the segment between two successive Z line, ये आपका कहलाता है सार्कोमियर। ये आपका सार्कोमियर है, करेक्ट, जो कि एक मसल फाइबर का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट होता है। अब जरा ध्यान से देखो, सारे के सारे बच्चे ध्यान से समझो। जहां जहां मायोसिन है, यानी कि ये पूरा एरिया यहां से लेकर के और यहां तक का एरिया, ये रिलेटिवली थोड़ा डार्क दिखेगा कि नहीं बेटा, क्योंकि यहां सारे फिलामेंट कैसे हैं, they all are thick filaments. जब सारे फिलामेंट थिक हैं तो ये पूरा हिस्सा हमें गहरे रंग का दिखाई देगा, इसे हम कहेंगे डार्क बैंड। इसी को ए बैंड भी बोला जाता है। अच्छा, फिर यहां से यहां देखिए, ये वाला जो एरिया है ये लाइट दिखाई देगा, इसे हम कहेंगे लाइट बैंड। लाइट बैंड को आई बैंड भी बोल दिया जाता है। अच्छा, डार्क बैंड के भी बीच में, अब जरा ध्यान में देखिए सारे के सारे बच्चे, इसके भी बीच में ये जो छोटा सा रीजन दिख रहा है इसे कहा जाता है एच जोन, है ना। यानी डार्क बैंड के भी बीच का रिलेटिवली लाइटर जोन क्या कहलाता है बेटा, एच जोन। अब फाइनली इसका थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट मैं आपको और बता देता हूं, then this structure will be completed. So let us have a look three dimensional arrangement. तो थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट आप जब देखेंगे तो आपको ये ऐसा दिखाई देगा। ये देखिए, ये एक्टिन के फिलामेंट हैं जो कि मैं ड्रॉ कर रहा हूं। इनका थ्री डी अरेंजमेंट कैसा होता है समझिएगा अभी।
ये एक्टिन दिख रहे हैं आपको सारे के सारे। और अब मायोसिन का अलाइनमेंट कैसे है देखिएगा, ये मायोसिन है बीच में, ये मायोसिन है बीच में, ये मायोसिन है बीच में, ये मायोसिन है बीच में। कहने का मतलब मैंने क्या किया, मैंने यहां से सेगमेंट लिया है इसका, यहां से सेक्शन लिया है इस जगह से, तो ये ऐसा दिखाई देगा। थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट जब आप देखने की कोशिश करेंगे तो आपको पता चलेगा one myosin is surrounded by how many actin, देखिए ध्यान से, सिक्स एक्टिन, छह एक्टिन ने एक मायोसिन को कवर कर रखा है। And one actin is surrounded by how many myosin, देखिए जरा, थ्री। ये जो येलो कलर वाला है ये तो है आपका एक्टिन, और जो ग्रीन कलर वाला है ये है आपका मायोसिन। ये है, ये है आपका three dimensional arrangement of actin and myosin. Actin और मायोसिन का थ्री डायमेंशनल अरेंजमेंट आपको यहां पर दिखाई दे रहा है। अभी एक बार सारे बच्चे इसको देखिए स्लाइड को, इसका स्क्रीनशॉट जिनको लेना है ले लीजिए, और मुझे एक बार सारे बच्चे रेस्पॉन्ड करेंगे कि भाई ये आपको स्ट्रक्चर समझ में आ गया कि नहीं, मसल फाइबर का स्ट्रक्चर आप लोगों को क्लियर हुआ कि नहीं, एक बार सारे बच्चे जल्दी से बताएंगे, क्योंकि जब तक आपको सार्कोमियर का स्ट्रक्चर क्लियर नहीं होगा, जब तक आपको एक्टिन मायोसिन समझ में नहीं आएगा, तब तक आपको मसल कॉन्ट्रेक्शन का मैकेनिज्म भी समझ में नहीं आएगा। बेटा ये लाइट बैंड है ना, इसी को आई बैंड कहते हैं। किसने पूछा ये? शिवम। ये जो लाइट बैंड है ना बेटा, इसी लाइट बैंड को आई बैंड कहा जाता है बेटा। This is I band. Dark band को ए बैंड कहा जाता है। बिल्कुल मैं एक बार फिर से बता देता हूं। अरे बेटा बता तो दिया I band Shivam. This light band मैं लिखे देता हूं लो, जिससे तुम लोगों को कंफ्यूजन नहीं हो। This light band is also known as I band and this dark band is also known as A band. ये एक ही बातें हैं, है ना, they are one and the same. I repeat, this is skeletal muscle.
अच्छा, एक चीज तो लिखना भूल ही गए इसमें, इसके अंदर ये जो चीजें भरी हुई हैं इनको कहते हैं मायोफाइब्रिल्स। ये जो इसमें भरी हुई है ना चीजें, ये मायोफाइब्रिल हैं और ये किसी एक मायोफाइब्रिल को ही हमने एनलार्ज किया है, जिसमें आपको एक्टिन और मायोसिन का पिक्यूलियर अरेंजमेंट सारे के सारे बच्चों को दिखाई दे रहा है। I hope it is clear to all of you. देखो बेटा मेरी बात सुनो, जब तक आपको सार्कोमियर क्लियर नहीं होगा मसल कॉन्ट्रैक्शन आप नहीं समझ पाएंगे। लिख के रख लीजिए इस बात को। So I am repeating it again and again, I am repeating it again and again. Just try to understand this entire arrangement and this entire structure of the sarcomere. इसको समझने की आप सारे बच्चे कोशिश करें, ठीक है। चलिए बहुत अच्छे, तो आपको ये सारी कहानी समझ में आ गई। अब हम आगे मूव करते हैं। इसका स्क्रीनशॉट ले लो बेटा, क्योंकि ये टेम्परेरी स्लाइड है, it will not appear again. Just have a screenshot of this. जो भी बच्चे इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं जल्दी से ले लें, फिर उसके बाद मैं आगे की तरफ मूव करूंगा। I will move forward. Anshul बेटा दो तीन बार समझा दिया, अभी देखो वापस बताते हैं, एक मिनट रुको। ये देखो, ये मसल फाइबर है जो मैंने अभी बताया था, इसमें से एक मायोफाइब्रिल बाहर निकाल लिया। ये जो पर्पल कलर के आपको रीजन्स दिख रहे हैं ये सारे के सारे मायोसिन हैं। ग्रीन कलर वाले पतले पतले दिख रहे हैं ये एक्टिन है। यहां से लेकर के यहां तक का ये पूरा रीजन डार्क दिखाई देगा, इस पूरे हिस्से को हम कहेंगे डार्क बैंड। यहां से लेकर के यहां तक का हिस्सा, ये जो छोटा सा पोर्शन दिख रहा है ये वाला, ये आपको लाइटर रीजन दिखाई देगा, इसको लाइट बैंड कहेंगे। As simple as that. And this will be the overall arrangement of actin and myosin in a sarcomere. ये एक सार्कोमियर है, बीच में मायोसिन लगे हुए हैं, पेरिफेरी से ओवरलैप करते हुए कौन है बेटा? Actin. That is how all these muscle fibres are arranged. चलिए बहुत अच्छे, शाबाश शाबाश, आगे चलिए आगे चलिए, और देख लो और स्पेसिफाई कर लो। ये देखो मायोसिन, मोटा सारा मायोसिन दिख रहा है, थिक। ये ब्लू कलर वाला एक्टिन दिख रहा है, एक्टिन जिससे कनेक्टेड है ये जिगजैग लाइन दिख रहा है आपको, जेड लाइन। दो जेड लाइन के बीच का ये पूरा हिस्सा आपका सार्कोमियर है।
एक्टिन और मायोसिन का ज्यादातर हिस्सा एक दूसरे को ओवरलैप करता हुआ है, लेकिन थोड़ा सा सेंट्रलाइज्ड रीजन ऐसा है जो एक दूसरे को ओवरलैप नहीं कर रहा, जहां केवल और केवल मायोसिन है। इस हिस्से को हमने कहा एच जोन। एक्चुअली जो मसल कॉन्ट्रैक्शन का मैकेनिज्म मैं आपको पढ़ाने वाला हूं उसे कहते हैं बेटा स्लाइडिंग फिलामेंट हाइपोथेसिस। इस डायग्राम को अगर आप देख लेंगे और समझ लेंगे तो स्लाइडिंग फिलामेंट आपको चुटकियों में समझ में आ जाएगा। एग्जैक्टली होता क्या है ये दिख रहा है ना आपको। तो आप मान लीजिए मायोसिन तो एज इट इज जैसा है वैसा ही रहेगा। कॉन्ट्रैक्शन के दौरान क्या होगा, ये एक्टिन वाले जो आपको फिलामेंट दिख रहे हैं ये इस पर फिसलते हुए नजदीक आते चले जाएंगे। अभी डिटेल में एक्सप्लेन करूंगा कि मैकेनिज्म होता कैसे है, but all these actin filaments will slide over myosin, they will come closer, this H zone ultimately will disappear, sarcomere का साइज थोड़ा छोटा हो जाएगा, and that is how muscle contraction takes place. Correct? मेरे ख्याल से क्लियर है सबको। आगे चलिए, अब जरा कॉन्ट्रेक्टाइल प्रोटीन्स के बारे में जानते हैं। अब थोड़ा सा कॉन्सेंट्रेट करेंगे, ध्यान से समझिएगा। चार तरीके के प्रोटीन्स हैं जो मसल कॉन्ट्रैक्शन की प्रोसेस में पार्टिसिपेट करते हैं, actin, myosin, troponin and tropomyosin. चलिए सबके बारे में जानते हैं एक एक करके, सबके बारे में एक एक करके जानते हैं। आइए सबसे पहले बात करते हैं बेटा एक्टिन की, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट। तो एक्टिन के बारे में आपको क्या पता होना चाहिए? दो चीजें पता होनी चाहिए। सबसे पहली चीज तो ये पता होनी चाहिए कि ये आपका एक्टिन है, दिस इज योर एक्टिन, और ये जो एक्टिन मैं यहां बना रहा हूं, इस एक्टिन को क्या कहते हैं बेटा? जी एक्टिन, है ना। जी को आप सिंपल लैंग्वेज में समझना चाहें तो दिस इज ग्लोब्यूलर एक्टिन, है ना, ग्लोब्यूलर एक्टिन है। ये जी एक्टिन अल्टीमेटली इस तरह के फिलामेंटस स्ट्रक्चर में कन्वर्ट हो जाता है, यानी ये सारे यूनिट एक दूसरे से फ्यूज हो जाएंगे और ये ऐसा एक स्ट्रक्चर बना लेंगे। तो ये जो कन्वर्जन हुआ जी एक्टिन से एफ एक्टिन का, ये एफ एक्टिन बना है आपका इस तरफ, इसे हम क्या कहेंगे अब आगे की तरफ जो बना है that is F actin. F actin का मतलब आप समझ लें सीधे सीधे कि भाई हम फिलामेंटस एक्टिन की बात कर रहे हैं। और जी एक्टिन से जब एफ एक्टिन बना उसके लिए हमें क्या चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, यहां पर हमें किसकी जरूरत होगी?
मैग्नीशियम की। देखिए, आपसे कई बार सवाल पूछा जाता है कि मसल कॉन्ट्रैक्शन में कौन-कौन से आयंस रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो कैल्शियम तो खैर आप पढ़ते ही हैं, सारे बच्चों को पता ही है कि कैल्शियम तो पार्टिसिपेट करता ही है, लेकिन मैग्नीशियम भी पार्टिसिपेट करता है। और मैग्नीशियम का काम है आपके जी एक्टिन को एफ एक्टिन में बदलना, यानी कि जब तक आपका जी एक्टिन एफ एक्टिन में कन्वर्ट नहीं होगा तब तक मसल कॉन्ट्रैक्शन प्रोसीड नहीं कर सकता। अब इस एफ एक्टिन में से किसी एक एक्टिन मॉलिक्यूल को हम बाहर निकाल लेते हैं, ये लीजिए। इस एक एक्टिन पर यहां नीचे की तरफ जो साइट्स मिलते हैं उनको हम क्या कहते हैं बेटा? ये आपके एक्टिव साइट हैं, एक्टिव साइट्स। जब मसल कॉन्ट्रैक्शन का मैकेनिज्म होता है तो मायोसिन का हेड यहां आकर के अटैच होता है। इनमें से किसी एक को हमने बाहर निकाल लिया है, आप एक बार के लिए ये मान लें। तो मेरे ख्याल से एक्टिन की कहानी तो क्लियर है। एक्टिन में तो किसी बच्चे को कोई समस्या होनी नहीं चाहिए। बोलो है क्या? जल्दी से बोलो। एक्टिन का मामला क्लियर हुआ? सारे के सारे स्ट्रक्चर अच्छे से क्लियर होंगे तभी मैकेनिज्म समझ में आएगा बेटा। देखो ये सारे एक्टिव साइट हैं, they all are active sites. ये सब नीचे की तरफ एक्टिव साइट है इसके, जो भी आपको नीचे दिखाई दे रहे हैं they all are active sites. एक बार जल्दी से रिस्पॉन्ड करो, एक बार जल्दी से रिस्पॉन्ड करो, एक बार जल्दी से रिस्पॉन्ड करो। क्लियर है ना सबको? शाबाश। अब आगे चलो, एक्टिन के बाद आगे चलते हैं। चलो पहले एक्टिन एक बार फिर से देख लो। ये देखो, ये दिख रहा है आपको, ये ग्रीन कलर के ग्लोब्यूल्स जो मिले हुए दिख रहे हैं, ये आपके एक्टिन है। This is your actin, correct. फिर इसके ऊपर ये जो रस्सी सी लिपटी हुई है ये ट्रोपोमायोसिन है। रस्सी के ऊपर ये जो तीन तीन स्ट्रक्चर है ये ट्रोपोमायोसिन है। इनके बारे में अभी बताता हूँ। सबसे पहले आपको एक्टिन की जानकारी होनी चाहिए, जो मैंने पिछले यहां पर बनाया। ऐसा ऐसा फिलामेंटस स्ट्रक्चर देखो यहां भी दिखेगा आपको। ये देखो एक्टिन, ऐसे लग रहा है ना जैसे बहुत सारे मोतियों को जोड़ करके एक स्ट्रक्चर बना दी गई हो, ये वैसा ही स्ट्रक्चर है एक्टिन। ये रहा एक्टिन, ये जेड डिस्क दिख रहा है, ये जेड डिस्क दिख रहा है। एक सार्कोमियर का एक छोटा सा हिस्सा हम देख रहे हैं, और थोड़ा एनलार्ज करेंगे तो ये एक्टिन आपको दिखाई दे रहे हैं। So actin is clear. Now come to myosin. Myosin भी बड़ा इंटरेस्टिंग और इंपॉर्टेंट स्ट्रक्चर है। अब एग्जैक्टली मायोसिन कैसे होता है, कैसा स्ट्रक्चर होता है, पहले तो ये समझिए, सारे बच्चे समझिए। मायोसिन एग्जैक्टली होता है ऐसा, समझ में आ रही है बात? ये तो मायोसिन है और ये इसका टेल है, करेक्ट। ये हिस्सा दिखाई दे रहा है आपको हेड और ये दिखाई दे रहा है आपको टेल, है ना। अब एग्जैक्टली मायोसिन के हेड में क्या चीजें होती हैं इनको भी समझते हैं। ये सारी अल्ट्रा स्ट्रक्चर समझना आपके लिए बेहद जरूरी है। ये एक मायोसिन का हेड मैं यहां बनाए देता हूं। तो साहब मायोसिन के हेड पर एक तो यहां होता है site for the attachment of active site, एक होता है आपका एटीपी बाइंडिंग साइट। मैं दोनों के बारे में मेंशन करता हूं, ध्यान से सुनो। मायोसिन का हेड दिख रहा है, यहां ये जो लोकेशन आपको दिख रही है इसे कहते हैं एटीपी बाइंडिंग साइट। यहां एटीपी का एक मॉलिक्यूल जुड़ा हुआ होता है। ऊपर की तरफ जो साइट दिख रहा है ये है site for attachment with active site. Active site से अटैचमेंट के लिए साइट है ये। और इसी के ऊपर एक एंजाइम भी प्रेजेंट होता है। ये जो एंजाइम का मॉलिक्यूल आपको दिखाई दे रहा है इसे हम कहते हैं मायोसिन एटीपीएज। तो साहब मायोसिन के बारे में दो बातें खास तौर से आप सारे बच्चों को याद रखनी है। सबसे पहली कि मायोसिन स्ट्रक्चरल प्रोटीन तो है ही, साथ ही साथ कैटालिटिक भी है, एंजाइमेटिक भी है, क्योंकि इसके ऊपर मायोसिन एटीपीएज एंजाइम है। और ये क्वेश्चन इनफैक्ट इसी लैंग्वेज में पूछा गया है। This question actually has been asked in the same language that that myosin is structural as well as catalytic protein. इसको याद कर लीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। इसी लैंग्वेज में एज इट इज ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बॉडी में कौन सा ऐसा प्रोटीन है जो कि स्ट्रक्चरल भी होता है और साइमल्टेनियसली कैटालिटिक नेचर का भी होता है। The protein which is catalytic as well as structural, the answer would be myosin.
ये देखो, ये मायोसिन का स्ट्रक्चर है। नीचे जो आपको डायग्राम दिख रहा है ये आपके ncert का डायग्राम है। ये आपको हेड दिख रहे हैं, देखो ये वाले actin binding site, ATP binding site ये रही, एक्टिन बाइंडिंग साइट ये रही जो मैंने बनाई थी। ये दोनों हेड दिख रहे हैं, ये क्रॉस आर्म दिखाई दे रहा है, है ना, ये क्रॉस आर्म और ये टेल। एल एम एम जो लिखा है बेटा, इसका मतलब है लाइट मीरोमायोसिन। मीरोमायोसिन एक्चुअली क्या होता है, जब मायोसिन को हम ट्रिप्सिन से हाइड्रोलाइज करते हैं तो मायोसिन दो हिस्सों में टूट जाता है। एक हिस्सा क्या कहलाता है, हैवी मीरोमायोसिन, एक कहलाता है लाइट मीरोमायोसिन। तो ये एल एम एम यानी लाइट मीरोमायोसिन। इसे देखोगे तो चीज़ें और अच्छे से समझ में आ जाएंगी। ये मायोसिन का हेड दिखाई दे रहा है आपको, ये हेड दिखाई दे रहा है और ये मायोसिन का टेल दिखाई दे रहा है। So now please respond, actin और मायोसिन दोनों के स्ट्रक्चर्स क्लियर हैं सारे बच्चों को? एक बार जल्दी से बताइए बेटा, please respond and please respond fast, please respond fast, जल्दी से जवाब दीजिए, जल्दी से। सभी बच्चों के रिप्लाई आने चाहिए और न केवल आने चाहिए बल्कि जल्दी से आने चाहिए। हाँ सैयद इकबाल, एक्टिन थिन फिलामेंट होता है, मायोसिन थिक फिलामेंट होता है। रवि कपूर कह रहे हैं रिपीट कीजिए, लो वापस से देख लो जल्दी से। ये आपका मायोसिन है, ध्यान से देखो। मायोसिन प्रोटीन में एक तो हेड होता है, एक टेल वाला रीजन होता है, पॉइंट वन। पॉइंट टू, अगर हेड को देखेंगे तो किसी भी हेड पर ईदर ऑफ देम एक तो होगा site for attachment with active site of actin, actin के एक्टिव साइट से अटैच होने वाली जगह, दूसरा एटीपी बाइंडिंग साइट जिस पर एक एटीपी का मॉलिक्यूल होता है, और तीसरा एक एंजाइम चिपका रहता है जिसे कहते हैं मायोसिन एटीपीएज। और इन्हीं की वजह से मायोसिन एक स्ट्रक्चरल प्रोटीन भी है और साथ ही साथ कैटालिटिक प्रोटीन भी है। यहां देखेंगे तो आपको ncert वाला डायग्राम भी दिख जाएगा जिसमें ये हेड दिख रहा है, क्रॉस आर्म या एच एम एम हैवी मीरोमायोसिन, और ये टेल यानी कि लाइट मीरोमायोसिन। मेरे ख्याल से क्लियर है सबको, दोबारा बताने की जरूरत नहीं है। अब आइए ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन, ये बड़े इंपॉर्टेंट हैं। ये आपको कैसे समझ में आएंगे देखिए। एक्चुअली ये एक्टिन बना रहा हूं यहां, और ये एक्टिन का एक्टिव साइट बना रहा हूं। ये क्या है भाई, इसे क्या कहें, एक्टिन। और ये एक्टिन का एक्टिव साइट आप लोगों के सामने बना हुआ है। अब ये ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन क्या करते हैं, ध्यान से देखिए। ये तो है आपका ट्रोपोमायोसिन जो मैं यहां बना रहा हूं, इसको मैं लिख रहा हूं टी एम। टी एम का मतलब है ट्रोपोमायोसिन। और फिर ये ट्रोपोनिन के तीन फ्रेगमेंट हैं, वन टू एंड थ्री। ये जो तीन फ्रेगमेंट लिखे हैं ना, टीपीटी, टीपीआई और टीपीसी, ये तीनों हैं। मैं लिखे देता हूं, ये टीपीटी, ये टीपीआई और ये टीपीसी। तो साहब इस ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन कॉम्प्लेक्स ने एक्टिन के एक्टिव साइट को कवर कर रखा है। What is the function of this complex? This complex covers the active site of the actin during rest, जब मसल कॉन्ट्रैक्शन नहीं चल रहा है तो ड्यूरिंग रेस्ट तो ये पोजीशन है। क्या दिखाई दे रहा है आपको during rest? What you are visualizing that troponin tropomyosin complex covers the active site. इस कॉम्प्लेक्स ने एक्टिव साइट को कवर कर रखा है, ठीक है। अब जब मसल कॉन्ट्रैक्शन होगा तब क्या होगा? What will happen at the time of muscle contraction? Muscle contraction के वक्त ये जो कॉम्प्लेक्स है, इस कॉम्प्लेक्स से कैल्शियम का एक मॉलिक्यूल आके जुड़ेगा। देखिएगा, अभी अभी समझाता हूं। ये देखिए, अब ये आपको क्या दिख रहा है? ये है टीपीटी, ये टीपीआई और ये टीपीसी। तो ये जो टीपीसी वाला हिस्सा दिख रहा है ना बेटा, इस टीपीसी वाले हिस्से से कौन आकर के जुड़ा? कैल्शियम, ड्यूरिंग मसल कॉन्ट्रैक्शन। और जैसे ही इससे कैल्शियम जुड़ा, ये पूरा कॉम्प्लेक्स फिसल करके स्लाइड करके इस डायरेक्शन में आ गया। ये देखिए, आ रही है बात समझ में? As soon as calcium combines, troponin tropomyosin complex slides and Active sites are exposed. ये प्रोसेस कब हुआ बेटा? ये तब हुआ जब मसल कॉन्ट्रैक्शन होगा। तो ये ट्रोपोनिन और ट्रोपोमायोसिन कॉम्प्लेक्स का काम है। तो चार प्रोटीन आपने पढ़ लिए हैं बेटा, चार प्रोटीन आपने पढ़ लिए हैं, एक्टिन, मायोसिन, ट्रोपोनिन। ट्रोपोनिन जिसके तीन फ्रेगमेंट हैं, ये तीनों ट्रोपोनिन के ही पार्ट हैं, they all are the part of troponin, है ना। तो ये ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन कॉम्प्लेक्स का काम हो गया। अब एक बार मुझे बताओ सारे बच्चे, एक बार जल्दी से जवाब दो बेटा, समझ में आ गया है कि नहीं मामला? Please respond, please respond, please respond. समझ में आ गया है मामला या नहीं? जल्दी से जवाब दो। ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन कॉम्प्लेक्स का फंक्शन क्लियर हो गया, तो अब हम मैकेनिज्म ऑफ मसल कॉन्ट्रैक्शन पर प्रोसीड कर सकते हैं। सारी बेसिक चीजें हमने पढ़ ली हैं, अब मसल कॉन्ट्रैक्शन का सीक्वेंस पढ़ना है बस। All we have to do is to study the mechanism of muscle contraction. अगर आपने यहां तक का पढ़ लिया है, और आप अगर अब पंद्रह मिनट, देखो बेटा मेरी बात सुनो, चैटिंग करना आपस में बंद करो just for fifteen minutes and try to understand this complex and interesting mechanism which is known as a sliding filament concept और sliding filament theory of muscle contraction. इसे पढ़ने की कोशिश कीजिए, ठीक है, समझने की कोशिश कीजिए। शाबाश, वेरी गुड। आइए आइए अब आगे मूव करते हैं। अब मैं आपको बताता हूं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन के बारे में। कहने का मतलब कोई भी मसल फाइबर सीधे तो कॉन्ट्रैक्ट करेगा नहीं ना, ऐसा नहीं है कि रैंडमली कोई भी मसल फाइबर कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा। जैसे मान लो ये आपका एक मसल फाइबर है, एज्यूम करो that this is a muscle fibre, तो ऐसा थोड़ी है ये मसल फाइबर सीधे कॉन्ट्रैक्ट कर जाएगा। इसके कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए जरूरी क्या है? इसके कॉन्ट्रैक्ट करने के लिए जरूरी है कि इस पर किसी नर्व का सिग्नल आए। ये देखो, ये एक न्यूरॉन है, आपको दिख रहा है साफ साफ that this is a neuron, है ना। और ये न्यूरॉन आखिर में जाके क्या बनाता है? सिनेप्टिक नॉब बनाता है, आपको पता है। न्यूरोट्रांसमीटर से भरे हुए सिनेप्टिक टर्मिनल्स होते हैं। तो ये यहां आकर डिवीजन्स बन रहे हैं, देखिएगा सारे बच्चे ध्यान से समझिएगा।
अब जरा ध्यान से देखिए, इनमें से एक जो है, इनमें से एक जो है उसने आकर के और यहां ये देखो, एक नर्व टर्मिनल ने यहां आकर के एक जॉइंट बना लिया। ये तो आपको दिख रहा है बेटा मसल फाइबर, ध्यान से देखो, this is muscle fibre, this is nerve fibre, और ये जो यहां जंक्शन बना हुआ नजर आ रहा है ना आपको, this junction is known as neuromuscular junction. This junction, this one is known as NMJ, which means neuromuscular junction. Correct? ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन बना हुआ नजर आ रहा है। ये बात समझ में आ रही है? अब ये न्यूरोमस्कुलर जंक्शन एग्जैक्टली होता कैसा है समझिए। अब मैं ये वाला हिस्सा बनाऊंगा और नीचे वाला हिस्सा बनाऊंगा, जस्ट हैव ए लुक। यहां हम बनाते हैं बेटा एक मसल फाइबर, ये लीजिए। अब ये हमने बनाया मसल फाइबर, और इस मसल फाइबर और इस मसल फाइबर के ऊपर से क्या आ रहा है बेटा, सुनो ध्यान से, एक मिनट रुको, इस जंक्शन को समझना बहुत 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 इंपॉर्टेंट है। ये देखो, अब ऊपर से मैं बना रहा हूं ये, ये जो नर्व टर्मिनल आ रहा है ना बेटा, ये नर्व टर्मिनल, ये नर्व टर्मिनल बना रहे हैं ऊपर से।
ये देखिए, ये ऊपर से आ रहा है आपका nerve terminal, have a look, correct. इस नर्व टर्मिनल में यहां न्यूरोट्रांसमीटर से भरे हुए वेसिकल्स हैं जिनमें न्यूरोट्रांसमीटर भरा हुआ है, और ये आपको दिखाई दे रहा है बेटा neuromuscular junction. This is neuromuscular junction. ये मसल फाइबर है, ये नर्व टर्मिनल है। ये जो यहां दिख रहा है ना, इसी को थोड़ा सा बड़ा किया है। अभी जरा ध्यान से सुनो, यहां पर आपका सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी बना देते हैं। चलो लेबल करते हैं इनको जल्दी से। ये है आपका सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम, ये है आपका न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। न्यूरोमस्कुलर जंक्शन में भी इस वाली मेम्ब्रेन को कहेंगे प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन, है ना। ये मसल फाइबर है आपका। इस वाली मेम्ब्रेन को कहेंगे पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन। आ रही है बात समझ में? ये वेसिकल्स हैं फिल्ड विद न्यूरोट्रांसमीटर्स, है ना। इसमें आपका कैल्शियम भरा रहता है, ये कैल्शियम स्टोर हाउस है। Sarcoplasmic reticulum actually is the store house of calcium. अब क्या हुआ, नाउ व्हाट हैपेंड, ध्यान से सुनना। एक चीज और बता दूं उससे पहले, ये यहां होते हैं आपके, ये आपके सोडियम के चैनल्स हैं। अब देखो, ये देखो, अभी आपको पूरा प्रोसेस समझ में आ जाएगा। मसल फाइबर में कॉन्ट्रैक्शन के लिए सिग्नल आएगा इधर से, नर्व फाइबर का आखिरी हिस्सा सिग्नल लेके आएगा। जो इंपल्स यहां ट्रेवल करता हुआ आएगा बेटा, उस इंपल्स को कहते हैं, ध्यान से सुनो, एक्शन पोटेंशियल। ये आपका एक्शन पोटेंशियल है जो आता जा रहा है, इस डायरेक्शन में मूव करता जा रहा है, ये देखिए। और जैसे ही एक्शन पोटेंशियल यहां तक आएगा, प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन तक आएगा एक्शन पोटेंशियल, वैसे ही आपके सिनेप्टिक वेसिकल्स फ्यूज हो जाएंगे। फ्यूज होकर के ये अपने न्यूरोट्रांसमीटर्स को बाहर रिलीज कर देंगे। ये न्यूरोट्रांसमीटर बाहर रिलीज हो गए और ये न्यूरोट्रांसमीटर आके यहां चिपक जाएंगे। पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन पर आकर आपके न्यूरोट्रांसमीटर्स चिपक जाएंगे। जैसे ही ये पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन पर आकर चिपकेंगे, इस मेम्ब्रेन में जो सोडियम के चैनल्स हैं, ध्यान से सुनिएगा बेटा, इस मेम्ब्रेन में जो सोडियम के चैनल्स हैं वो ओपन हो जाएंगे और बाहर से सोडियम आयंस, बाहर से <clears throat> जस्ट अ मिनट, बाहर से सोडियम आयंस अंदर एंटर करना स्टार्ट कर देंगे। जब बाहर से सोडियम आयन अंदर एंटर करना स्टार्ट कर देंगे बेटा, तो ये हमारा मेम्ब्रेन कैसा हो जाएगा? डीपोलराइज्ड। जब ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन डीपोलराइज होगा तो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी डीपोलराइज हो जाएगा। और जब सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम डीपोलराइज हो जाएगा तो सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो कैल्शियम अंदर आपको दिखाई दे रहा है वो अब इन चैनल से तेजी से बाहर आने लगेगा। ये कैल्शियम आयंस निकल के बाहर आने लगे। ये लीजिए, ये सारे के सारे कैल्शियम निकल के सार्कोप्लाज्म में आने लगे। ये बात समझ में आई कि नहीं आप लोगों को? पहले तो ये बताओ, मैं रिपीट कर रहा हूं फिर से।
ये एक न्यूरोमस्कुलर जंक्शन तुम लोगों को दिखाई दे रहा है। ये नर्व फाइबर है, ये मसल फाइबर है। इसका ये जो जंक्शन है इसी का एलेबोरेटेड वर्जन मैंने यहाँ बनाया है। नीचे मसल फाइबर दिख रहा है, ऊपर नर्व टर्मिनल है। मसल फाइबर में कॉन्ट्रैक्शन अपने आप नहीं होगा, there has to be a signal. तो सिग्नल जो आएगा उसे कहते हैं बेटा एक्शन पोटेंशियल। एक्शन पोटेंशियल आया ऊपर से, और ये जो एक्शन पोटेंशियल जैसे ही नर्व टर्मिनल पर आएगा वैसे ही न्यूरोट्रांसमीटर से भरे हुए वेसिकल्स फ्यूज होंगे। फ्यूज होकर ये अपना न्यूरोट्रांसमीटर बाहर रिलीज कर देंगे। ये न्यूरोट्रांसमीटर इस मेम्ब्रेन पर आकर के चिपकेगा और ये सोडियम के चैनल्स ओपन हो जाएंगे, सोडियम आयंस बाहर से अंदर आएंगे, हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन मसल फाइबर का डीपोलराइज हो जाएगा, सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी डीपोलराइज हो जाएगा, और इस वजह से सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम में जो कैल्शियम भरा हुआ था वो निकल के बाहर आने लगेगा। कहाँ? सार्कोप्लाज्म में, यानी इसके साइटोप्लाज्म में कैल्शियम का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ने लगा। यहां तक बात समझ में आई कि नहीं कि कैल्शियम का कॉन्सेंट्रेशन यहां इंक्रीज हो गया? इस पॉइंट तक मामला क्लियर है कि नहीं, पहले तो ये बताओ। इसके बाद के स्टेप तो बिल्कुल बच्चों वाले स्टेप हैं, तुरंत समझ में आ जाएंगे, उसमें बिल्कुल भी आपको वक्त नहीं लगेगा, इमीडिएटली सारी बातें समझ में आ जाएंगी अगर यहां तक का मामला क्लियर हो गया है तो। क्लैरिटी है ना यहां तक स्टेप वाइज, कोई परेशानी तो नहीं है किसी को? भाई बहुत अच्छे। देखो जितने भी बच्चे आप इसको प्रॉपरली सिंसियरली समझ रहे हैं आपको सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। मैं लिख के दे रहा हूं, इसके बाद आप मसल कॉन्ट्रैक्शन का क्वेश्चन गलत नहीं करेंगे। करेक्ट। चलिए अब आगे आइए, अब यहां से आगे मूव करते हैं। ये सारा काम तो हो गया। ये देखो ये नर्व आ रहा है, ये जंक्शन, इसी का एलेबोरेटेड स्ट्रक्चर मैंने बनाया है। ये देखो ये नर्व टर्मिनल आ रहा है, ये न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज हुए, सोडियम के चैनल ओपन हुए। अब मैं यहां तक आ चुका हूं। अब देखिएगा, इसको एक साथ समझो, इस पूरे मामले को एक साथ समझो। अभी मैंने क्या बताया कि ये कैल्शियम बाहर आया और कैल्शियम का कंसंट्रेशन अब हमारे साइटोप्लाज्म में इंक्रीज हो चुका है। ठीक है, आपको पता है, सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं कि किसी भी मसल फाइबर का स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट क्या है, ये जिसे हम क्या कहते हैं, सार्कोमियर। भाई ये सार्कोमियर इसके अंदर ही है ना, तो मैंने रिप्रेजेंटेशन के लिए एक सार्कोमियर बना लिया है। और सार्कोमियर में एक्टिन ये रहा आपका, और एक्टिन पर ये ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन कॉम्प्लेक्स दिख रहा। तो साहब जैसे ही कैल्शियम का कंसंट्रेशन यहां बढ़ेगा, कैल्शियम इससे अटैच होगा और ये कॉम्प्लेक्स देखो किधर आ गया, हैव ए लुक, ये कॉम्प्लेक्स शिफ्ट हो गया, स्लाइड हो गया और एक्टिन के एक्टिव साइट एक्सपोज हो गए। देखिए जरा ध्यान से, Active sites of actin are exposed. Actin के एक्टिव साइज, साइट को एक्सपोज करना ही कैल्शियम का काम है। यहां से कैल्शियम रिलीज हुआ, कैल्शियम रिलीज होके इस टीपीसी से अटैच हुआ, ये पूरा कॉम्प्लेक्स शिफ्ट कर गया, एक्टिन के एक्टिव साइट एक्सपोज हो गए। जैसे ही एक्टिन के एक्टिव साइट एक्सपोज होंगे, अब मायोसिन का हेड वहां आसानी से जाके चिपक सकता है और जुड़ भी सकता है, कंबाइन भी हो सकता है। बात समझ में आ रही है सबको? Myosin head now has the ability to combine with active site of the actin. तो एक्टिन के एक्टिव साइट एक्सपोज हो गए। फिर से रिपीट कर रहा हूं, सारी प्रोसेस एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं, सारी प्रोसेस फिर से रिपीट कर रहा हूं। देखो यहां क्या आया, देखो बच्चों ध्यान से सुनो, यहां आया आपका एक्शन पोटेंशियल। एक्शन पोटेंशियल को हिंदी में कहते हैं अंशुल सक्रिय विभव या उद्दीपन आया, तुम तो ये मान लो, है ना, स्टिमुलस आया। स्टिमुलस आते ही ये न्यूरोट्रांसमीटर्स के वेसिकल फ्यूज हुए और न्यूरोट्रांसमीटर्स बाहर रिलीज हो गए, तंत्रिका संचारी पदार्थ बाहर मुक्त हो गए। न्यूरोट्रांसमीटर पोस्ट सिनेप्टिक मेम्ब्रेन से जाके चिपके, सोडियम के चैनल्स खुले, सोडियम अंदर आए, सोडियम के अंदर आने से हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन हो गया डीपोलराइज, माने कि विध्रुवित। प्लाज्मा मेम्ब्रेन डीपोलराइज होते ही सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम भी डीपोलराइज हो गया, विध्रुवित। इसके डीपोलराइज होते ही इसमें से कैल्शियम निकल के बाहर आने लगा, कैल्शियम का कंसंट्रेशन साइटोप्लाज्म में बढ़ने लगा। ये जो कैल्शियम का कंसंट्रेशन बढ़ा, ये जो कैल्शियम का कंसंट्रेशन बढ़ा, ये टीपीसी से जाके अटैच हुआ कैल्शियम, शिफ्ट हो गया कॉम्प्लेक्स, एक्टिन के एक्टिव साइट एक्सपोज हो गए। Correct? As the action potential, अब मैं इंग्लिश में भी बोल देता हूं, as the action potential arrives on presynaptic membrane, vesicles filled with neurotransmitter fuses and releases neurotransmitter outside. These neurotransmitters attaches on the postsynaptic membrane and due to this the sodium channels are open. Rapid movement of sodium inside the uh, muscle fiber results in the depolarization of the plasma membrane. As soon as the plasma membrane is depolarized, sarcoplasmic reticulum is also depolarized, and sarcoplasmic reticulum after depolarization releases large quantity of calcium in the cytoplasm.
All these calcium ions attaches with the TPC fragment. Due to this, this troponin tropomyosin complex slides and the active sites of the actin are exposed. Correct? तो यहां तक का सारा मामला क्लियर हो गया। अब आगे चलते हैं, अब आगे चलते हैं। अब देखो एक्टिन, एक्टिन का एक्टिव साइट एक्सपोज हो गया है। ध्यान से देखो सारे के सारे बच्चे, ध्यान से समझो। ये तुम्हारा एक्टिन है, मैं यहां एक्टिन बनाता हूं, देखना जरा। ये तुम्हारा जेड लाइन है, ये सारे के सारे एक्टिन दिखाई दे रहे हैं, ध्यान से समझो, एक ही बार में समझ में आ जाएगा। और ये तुमको दिख रहे हैं बेटा मायोसिन के हेड, ये मायोसिन के हेड दिख रहे हैं, these are the head of myosin. ऊपर की तरफ एक्टिन, ये मायोसिन के हेड। अब क्या होगा, एक्टिन के एक्टिव साइट तो एक्सपोज हो ही गए हैं, यहां तक तो पढ़ लिया हमने सारा मामला। ये देखो, ये एक्टिव साइट तो एक्सपोज हो ही गए हैं एक्टिन के। अब मायोसिन का हेड क्या करेगा, what this head will do. आपको मैं पढ़ा चुका हूं कि हमारे मायोसिन के हेड पर, देखिएगा ध्यान से, ये मायोसिन का हेड है, इस मायोसिन के हेड पर यहां एक एटीपी होता है और एटीपी के साथ ये अटैचमेंट टू एक्टिव साइट है। और यहां एक चीज और प्रेजेंट है बेटा, एक एंजाइम है जिसका नाम है मायोसिन एटीपीएज। तो अब क्या होगा, ये हेड इस एटीपी को तोड़ेगा। सुनिएगा ध्यान से, हेड ने क्या किया, इस एटीपी को तोड़ा, ये एटीपी टूटा, ADP plus inorganic phosphate plus energy. किससे टूटा ये? मायोसिन एटीपीएज से, करेक्ट, टूट गया। अब ये जो एनर्जी रिलीज हुई है, ध्यान से सुनना सारे के सारे बच्चे, ये जो एनर्जी रिलीज हुई, इस एनर्जी का इस्तेमाल मायोसिन का हेड दो कामों में करेगा। वो दो काम कौन से हैं?
utilized in two events. वो दो इवेंट कौन से हैं, ध्यान से देखिए, ध्यान से समझिए। सबसे पहले head attaches with active site of actin, active site से जाके चिपक जाएगा। इस प्रोसेस को कहेंगे क्रॉस ब्रिज फॉर्मेशन। ये क्रॉस ब्रिज बन गया साहब। डायग्रामेटिकली समझाता हूं, एक मिनट रुकिए, अभी समझ में आ जाएगा एक सेकंड में। ये डायग्राम दिख रहा है, अभी एक डायग्राम और बना देता हूं नीचे। ये जेड लाइन है। अब देखो जरा, हैव अ लुक। इस मायोसिन के हेड ने एनर्जी का इस्तेमाल किया और ये जाके इससे चिपक गया, ये इससे चिपक गया, ये इससे चिपक गया, ये इससे चिपक गया। बात समझ में आ रही है आपको? अटैचमेंट हो गया ये सीधे सीधे। जब ये अटैचमेंट हो गया, एक मिनट रुको, इसको थोड़ा सा साफ बनाऊं मैं। जब ये अटैचमेंट हो जाएगा बेटा, तो इस प्रोसेस को मैंने क्या कह दिया? Cross bridge formation, correct. Attachment हो गया, एक्टिन मायोसिन का क्रॉस ब्रिज बन गया। दूसरा काम क्या होगा, अब ये मायोसिन का हेड रोटेट करेगा। रोटेट कैसे करेगा? अभी ये हेड यहां है, अब रोटेट होके इस तरफ आ जाएगा, इस तरफ आ जाएगा, इस तरफ आ जाएगा, इस तरफ आ जाएगा। और जब आपका मायोसिन का हेड रोटेट करेगा बेटा, तो एक्टिन ऊपर से फिसलता हुआ मायोसिन पर आएगा। एक मिनट रुको जरा, जस्ट अ मिनट। ये देखो, अब ये एक्टिन आपका फिसलता हुआ आया मायोसिन के ऊपर। ये वाला एक्टिन इधर फिसला, ये वाला इधर फिसला, ये वाला एक्टिन इधर आया, ये वाला एक्टिन इधर आया। So what happened here, Head rotates, स्पेलिंग गलत हो गई क्या, एक मिनट रुको। Head rotates towards H zone and actin slides over myosin. और जब एक्टिन मायोसिन के ऊपर स्लाइड करेगा बेटा तो इस इवेंट को हम कहेंगे पावर स्ट्रोक। दोनों तरफ से एक्टिन फिसलते हुए आए एक दूसरे के नजदीक और धीरे धीरे सार्कोमियर का साइज रिड्यूस हो गया। This entire mechanism is known as muscle contraction. अभी एक बार सारे बच्चे मुझे बताएंगे पूरा प्रोसेस समझ में आया कि नहीं, प्लीज रिस्पॉन्ड। बेटा सभी के जवाब चाहिए मुझे और जल्दी से चाहिए। ये एक्टिन है, ये मायोसिन है, ये जेड लाइन है। Please respond. सारा मैकेनिज्म क्रिस्टल क्लियर हुआ कि नहीं आप लोगों को? मतलब कहीं भी कोई एलिमेंट ऐसा बचना ही नहीं चाहिए जो हमें समझ में नहीं आया हो, तभी मजा आएगा, वरना मजा नहीं आएगा। इसको पढ़ने का मजा तभी है जब एक एक पॉइंट क्रिस्टल क्लियर हो। अब इसको आप थोड़े से और अच्छे डायग्राम्स में देखोगे तो और समझ में आएगा। पहले मुझे ये बताना जरूरी था। अब जरा यहां आओ, देखो ये मायोसिन का हेड है, देखो मायोसिन का हेड एक्टिव साइट से चिपका, ये चिपकते ही क्या बन गया, क्रॉस ब्रिज फॉर्मेशन। ये ऊपर एक्टिन जा रहा है आपका, ये नीचे मायोसिन है, मायोसिन के हेड हैं, हेड आकर के इससे चिपक गए, क्रॉस ब्रिज बन गया। अब ये एक्टिन केवल चिप, मायोसिन केवल चिपकेंगे नहीं, चिपकने के बाद ये इधर रोटेट करेंगे, it will rotate towards this direction. अब ये मायोसिन का हेड अटैच तो हो ही गया है, अब ये इधर रोटेट करेगा, अब ये हेड इधर रोटेट करेगा, और जब आपका हेड इधर रोटेट करेगा तो एक्टिन फिसलता हुआ इस तरफ आता चला जाएगा। क्लियर? और एक डायग्राम देखो, एक मिनट रुको, ये देखो, हैव अ लुक, साफ साफ दिख रहा है आपको।
ये यहां पर एटीपी का इस्तेमाल किया, चिपक गया, ये क्रॉस ब्रिज बना। क्रॉस ब्रिज बनने के बाद मायोसिन का हेड इधर रोटेट किया तो एक्टिन फिसल के आया, ये देखो एक्टिन फिसला इसके ऊपर और फिर क्रॉस ब्रिज टूट गया, फिर इसने पकड़ा, फिर फिसला। तो ये प्रोसेस कॉन्टिन्यूअसली चलता रहेगा and that is how muscle contraction takes place. इस डायग्राम में देखोगे तो और अच्छे से समझ में आ जाएगा। There are many diagrams, many representations. बोलो भाई बोलो जल्दी से। अब एक बार जो चीजें लिखी हैं वो समझ लेते हैं। देखो सीक्वेंस ऑफ इवेंट क्या है, सीक्वेंस ऑफ इवेंट क्या है, जल्दी से पढ़ो। स्टिमुलस अराइव्स, सार्कोलेमा डीपोलराइज। सबसे पहले सार्कोलेमा डीपोलराइज हुआ, फिर सार्कोप्लाज्मिक रेटिकुलम डीपोलराइज हुआ, सीक्वेंस याद करो। फिर कैल्शियम चैनल खुले, है कि नहीं, फिर कैल्शियम कॉन्सेंट्रेशन इंक्रीज हुआ, फिर कैल्शियम टीपीसी से कंबाइन हुआ, ट्रोपोनिन ट्रोपोमायोसिन कॉम्प्लेक्स शिफ्ट हुआ, एक्टिव साइट एक्सपोज हुए। उसके बाद एटीपी हाइड्रोलाइज हुआ, एनर्जी रिलीज हुई। इस एनर्जी का इस्तेमाल दो कामों में किया गया, मायोसिन ने क्रॉस ब्रिज बनाए और मायोसिन एच जोन की तरफ रोटेट हुआ, एक्टिन स्लाइड हुआ मायोसिन पर, एच जोन धीरे धीरे डिसअपियर हो गया, सार्कोमियर साइज में रिड्यूस हो गया, and this entire process is known as muscle contraction. अब बोलो भाई, क्रिस्टल क्लियर है सबको? अच्छे से समझ में आया कि नहीं? अच्छे से समझ में आया या नहीं? मुझे सारे बच्चे जवाब देंगे एक बार, सभी बच्चों के रेस्पॉन्सेज चाहिए मुझे कि भाई ये मामला अच्छे से क्लियर हुआ या नहीं हुआ। सभी बच्चे रिस्पॉन्ड करेंगे। अब सुनो, अब सुनो एक और चीज, ड्यूरिंग मसल कॉन्ट्रैक्शन ये सवाल भी पूछे जाते हैं तो सबको याद रहने चाहिए। Length of actin remains same, length of myosin remains same, width of A band remains same, width of I band decreases, H zone disappears, sarcomere decreases in the size. बोलो क्लियर? मेरे ख्याल से समझ में आ गया होगा अच्छे से। ये मसल कॉन्ट्रैक्शन का पूरा मैकेनिज्म मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया है। अब मेरी बात सुनो, रेड मसल, वाइट मसल, ये सारी चीज़ें भी आप लोगों को मुझे पढ़ानी थी, लेकिन चूंकि, चूंकि एक तो मेरी बात सुनो बेटा, अगर अच्छे से समझ में आ गया है, अच्छे से समझ में आ गया है बेटा, टीपीसी ही अटैच होता है, क्योंकि टीपीसी का काम ही है कैल्शियम से अटैच होना। This is the sole function of TPC to get attached with calcium, उसका काम ही यही है। आप कहेंगे मायोसिन का हेड एक्टिन से ही क्यों अटैच हुआ, दूसरे हेड से क्यों नहीं अटैच हो गया? So these are irrelevant questions, है ना। ट्राई टू अंडरस्टैंड, सबका अपना एक केमिकल नेचर है, सबकी अपनी एक स्पेसिफाइड एफिनिटी है और उसी स्पेसिफाइड एफिनिटी के तहत ये काम करते हैं, है ना। अब मेरी बात सुनो, अगर ये अच्छे से समझ में आ गया है सारे बच्चों को, देखो मैं बहुत लंबा नहीं कर रहा हूँ सेशन, स्केलेटल सिस्टम तुमको कल वाले लेक्चर में करवा दूंगा, क्योंकि आज तुम लोगों का मॉक टेस्ट भी है, दो बजे का टाइम है तुम्हारे मॉक टेस्ट का, इसलिए बहुत लंबा ना करते हुए इसको यहीं पर कंक्लूड कर रहा हूं। स्केलेटल सिस्टम सारा का सारा मैं तुमको कल पढ़ाऊंगा, है ना। अंशुल यार सारा हिंदी में बताया है, लास्ट तक तुम यही मैसेज करते रहते हो। ऐसी एक भी लाइन आज के लेक्चर में नहीं है जिसमें मैंने हिंदी साथ में न बोली हो। हो सकता है कि एक दो मिनट के लिए ना बोली हो, लेकिन बाद में फिर से रिपीट कर दी है, है ना। So I am trying my level best to be bilingual, to be, uh, comprehensive और comprehensible for Hindi medium students also. Hindi माध्यम के विद्यार्थी भी मेरी बातें समझ सके, मैं पूरा प्रयास करता हूं, है ना। लगभग सारी चीजें हिंदी में ट्रांसलेट करता हूं, है ना, लेकिन एक एक वर्ड का ट्रांसलेशन मेरे ख्याल से पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो जो एफर्ट किए जा रहे हैं आप सब लोगों के लिए, try to understand the gravity of those efforts, है ना। उन प्रयासों के महत्व को समझिए, बजाय कि हम आखिर तक ये लिखते रहें कि एक एक स्टेटमेंट हमें हिंदी में चाहिए। मैं बोल रहा हूं सारी चीजें कॉन्टिन्यूअसली आप लोगों के लिए हिंदी बोल रहा हूं। एक्शन पोटेंशियल को मैंने आपसे कहा उद्दीपन, सक्रिय विभव, डीपोलराइजेशन के लिए मैंने शब्द प्रयोग में लिया विध्रुवण, बोलो लिया कि नहीं?
है ना। एक्टिन फिलामेंट मायोसिन के ऊपर स्लाइड करता है। अब इसको हिंदी में क्या बोलें, बस यूं ही बोल सकते हैं कि एक्टिन फिलामेंट मायोसिन के ऊपर फिसलता है, बस। तो स्लाइड करना तो समझते हो ना बेटा, इतनी हिंदी तो मेरे ख्याल से आपको इतना हिं-, इतना हिंदी और इतना इंग्लिश, ये टेक्निकल टर्म्स हैं, इनमें कभी भी इतना ज़्यादा नहीं खो जाना चाहिए कि हम सब्जेक्ट की एक्चुअल जो अंडरस्टैंडिंग है उससे दूर भागने लगे। We should try to focus on the real subject. और मैं अपनी तरफ से ये कोशिश कर रहा हूं कि मैक्सिमम, मैक्सिमम आप लोगों के लिए हिंदी भी बोल सकूं। देखिए हर, हर जगह के बच्चे हैं ना बेटा। अभी देखो कुछ बच्चे साउथ इंडिया से थे तो उनको हिंदी समझ में नहीं आ रही थी, तो I, I actually spoke entirely in English certain paragraphs. आप लोगों को इंग्लिश समझ में नहीं आ रही तो मैंने हिंदी बोला। तो दोनों को मिक्स करके मैं कोशिश कर रहा हूं कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स को मेरी बात समझ में आ जाए, उनके लिए session फायदेमंद हो जाए, है ना। So don't be panic, don't be impatient, clear? Try to see the gravity of the efforts and try to appreciate them. अब आपको सारी बातें अच्छे से समझ में आ गई हैं तो इस session को लाइक ज़रूर करो बेटा और शेयर करो। आखिर में कुछ बातें आपसे और कहूँगा। पहला तो ये कि आप लोगों को अभी अपॉर्चुनिटी दे दी गई है कि आपको अगर कोई भी session, किसी भी session में कोई इनअप्रोप्रिएट कंटेंट मिलता है, you have the authority to report it. 14 और 15 अगस्त को Unacademy प्रोडिजी टेस्ट है, जो सबसे बड़ा टेस्ट है पूरे हिंदुस्तान का, neet के पॉइंट ऑफ व्यू से, जेई के पॉइंट ऑफ व्यू से। आप सबको एनरोल करना है by using the code B Dev. B Dev code का इस्तेमाल करेंगे आप और अपने आप को एनरोल करेंगे इसमें, ठीक है। अच्छा, 14 और 15 अगस्त को ये एग्जाम है। आप चूंकि 2021 वाले हैं तो मेरे ख्याल से ये आप इस कैटेगरी में आ जाएंगे। तो आप दोपहर 2 से 3:30 बजे का टाइम फ्री रखेंगे। कब? 14 अगस्त को, फोर्टीन्थ ऑफ अगस्त को सारे बच्चे अपीयर होगे, है ना, सारे बच्चे अपीयर होगे। और अगर आप प्रोडिजी बनते हैं, टॉप 2 में आते हैं, तो आपके एक साल की फी जो है that will be paid by Unacademy, इसको स्पॉन्सर किया जाएगा विद सर्टेन कंडीशंस। अच्छा, first to second, first to tenth rank holders जो होंगे उनको मैकबुक मिलेगा, 11 टू 15 वालों को एप्पल आईफोन मिलेगा, आ, 16 टू 20 वालों को आईपैड मिलेगा, 21 टू 50 वालों को आपका अमेजन इको डॉट मिलेगा और 51 टू 100 वालों को आपका वाउचर मिलेगा। ये डेली प्रैक्टिस टेस्ट हैं जो चल रहे हैं, इसके लिए भी आप वेबसाइट पर जाकर अपने आप को एनरोल कर सकते हैं, है ना। और पिछली बार के ये बच्चे हैं प्रोडिजी के, प्रोडिजी में जो इनका रैंक आया, नेशनल रैंक भी यही आया, लगभग यही नेशनल रैंक भी आया।
और आइकनिक का हम एक बिल्कुल नया मॉडल अब लेकर आ रहे हैं आपके लिए। You just have to wait for a few days and we will be launching it very soon. तो बच्चों आज के लिए बस इतना ही। इसको ज़रूर ज्वाइन कर लो let's crack NEET UG के चैनल को, क्योंकि यहीं पर सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। लिंक है, पीडीएफ है, रेलेवेंट इन्फॉर्मेशन है, each and everything. And finally if you need any financial assistant, call on this number eight one double zero eight double six triple six. Correct? कोई भी आप कोर्स सब्सक्राइब करते हैं, don't forget to use this B Dev. अब हम दो बजे मुलाकात करेंगे बेटा। एक बज के पचपन मिनट पर सारे बच्चे session में आ जाने चाहिए, क्योंकि nta पैटर्न पर यह टेस्ट ऑर्गेनाइज होगा और मैं नहीं चाहता कि आप में से कोई भी बच्चा इस टेस्ट में लेट हो। क्लियर? सारे बच्चे प्रेजेंट चाहिए मुझे शार्प एट टू पी एम। ठीक है, टाटा, बाय बाय।